नमस्कार दोस्तों, PathFinder के medieval history lecture series में आपका स्वागत है। लेक्चर नंबर सिक्स में आज हम डिस्कस करने वाले हैं muhammad ghori का भारत पर आक्रमण। क्यों muhammad ghori ने इंडिया पर अटैक किया, इसके रीजंस जानेंगे। prithviraj chauhan और घोरी के बीच में जो लड़ाई हुई, अन्य राजाओं के बीच जो लड़ाई हुई, उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। अल्टीमेटली स्लेव डायनेस्टी की स्थापना कैसे होती है, तो ये जो टाइम पीरियड है इसको हम आज पढ़ने वाले हैं। अगर आपको लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड करने हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ सकते हैं। लेक्चर नंबर फाइव का पीडीएफ डाला जा चुका है। PathFinder के टेलीग्राम चैनल पर आपको इस चैनल पर आने वाले सभी लेक्चर्स के अपडेट्स प्राप्त होते हैं। मुझसे Unacademy ऐप पर जुड़कर आप एमसीक्यू सीरीज जो वहाँ चलाई जाती है उसके नोटिफिकेशंस को प्राप्त कर सकते हैं। यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो Unacademy से बेहतर प्लेटफॉर्म भारत में नहीं है। देश के बेस्ट एजुकेटर्स यहाँ पर लाइव पढ़ाते हैं। इन टीचर्स से आप अगर लाइव पढ़ना चाहते हैं तो प्लस या आइकॉनिक दोनों में से कोई भी एक सब्सक्रिप्शन अवेल कर सकते हैं। हर महीने केवल दो हज़ार सात सौ रुपये देकर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन अवेल कर सकते हैं, डेढ़ साल का भी कर सकते हैं। It is up to you, there are multiple options. जो भी सब्सक्रिप्शन लोगे उसमें आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर महिपाल कोड का इस्तेमाल करोगे तो। यहाँ पर ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शंस जो अवेलेबल होते हैं उनमें अभी एक बहुत अच्छा ऑफर है। आज यानी कि बारह मार्च को अगर आप जीएस का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन आपको फ्री में उपलब्ध हो जाएगा। तो ये बहुत ही लिमिटेड पीरियड ऑफर ऑफर है, केवल सैटरडे रात बारह मार्च तक ये अवेलेबल है। So if you get a subscription worth one year worth forty six thousand rupees तो आपको ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन फ्री में अवेलेबल हो रहा है। और हाँ, टेन परसेंट डिस्काउंट भी है महिपाल कोड का इस्तेमाल करने पर। और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में भी सेम आपको फैसिलिटी मिल जाएगी। आइकॉनिक के क्या बेनिफिट्स हैं, वन ऑन वन मेंटरशिप आपको मिलती है। अगर आपके पास कोई तैयारी के लिए गाइडेंस नहीं है, प्रॉपर गाइडेंस, तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के साथ जा सकते हैं। जो भी कोर्सेज यहाँ पर होते हैं वो लाइव पढ़ाए जाते हैं। मेरा इस वक्त modern indian history का लाइव कोर्स चल रहा है जिसकी क्लास सुबह आठ बजे होती है। इस कोर्स के और सब्सक्रिप्शन के लिंक्स आपको नीचे पहले कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे। अब हम आ जाते हैं सेंट्रल एशिया के इलेवेंथ और ट्वेल्थ सेंचुरी के सिनेरियो पर। पिछले लेक्चर में मैंने आपको गजनवीद डायनेस्टी के बारे में बताया था, कैसे गजनवीद सल्तनत बहुत पावरफुल होता है अचानक से, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे वो कमज़ोर होना स्टार्ट हो जाता है because Mahmud Ghazni के बाद में कोई भी पावरफुल रूलर इस डायनेस्टी में नहीं होता है। और ये सभी तुर्क्स थे, ये बात भी हमेशा आपको याद रखनी है। They were not the Arabian Muslims, they were Turks. तो ये तुर्क सेंट्रल एशिया से आए थे और इस सेंट्रल एशिया से धीरे धीरे ये दक्षिण में आकर ईरान, अफगानिस्तान में अपने आप को सेटल कर लेते हैं। इनिशियली इस्लामिक एम्पायर में, आर्मीज़ में ये आर्मी जनरल्स या ऑफिसर्स के रूप में आते हैं and slowly they become king makers and then kings themselves. तो इसी तरह से कई सारे तुर्किक किंगडम्स अब एस्टाब्लिश हो जाते हैं। अब्बासिद एम्पायर जो है, अब्बासिद कैलिफेट, वो बिल्कुल कमज़ोर हो चुका है। उसकी जगह अब तुर्किक डायनेस्टीज या तुर्किक सल्तनत ने ले ली है। इन तुर्किक लोगों द्वारा स्थापित करे गए किंगडम्स में सबसे पावरफुल एम्पायर था सेल्जुक तुर्क्स का। तो सेल्जुक सल्तनत यहाँ पर एस्टाब्लिश होता है इलेवेंथ और ट्वेल्थ सेंचुरी एडी में। लेकिन बारहवीं सदी के मध्य में लगभग ग्यारह सौ पचास के आसपास सेंट्रल एशिया से दूसरे तुर्क इन पर हमला कर देते हैं। तो देखिए तुर्क जो है ये वेव्स में यहाँ पर आ रहे हैं सेंट्रल एशिया में, राइट।
तो पहले आए सेल्जुक तुर्क्स, उन्होंने किंगडम एस्टैब्लिश किया, लेकिन बाद में कुछ बुद्धिस्ट और पुराने पेगन तुर्क्स जो अभी तक इस्लाम में कन्वर्ट नहीं हुए हैं, उन्होंने सेल्जुक्स पर हमला करके इस सेल्जुक एम्पायर को कमज़ोर कर दिया। इससे दो नए एम्पायर्स का जन्म होता है, क्योंकि जब सेंट्रल अथॉरिटी कमज़ोर होती है तो दूर दराज के क्षेत्र अपने आप इंडिपेंडेंट हो जाते हैं, वो घोषित कर देते हैं अपने आप को इंडिपेंडेंट। तो इसी प्रकार से एक तो ख्वाराज़िमी एम्पायर जो कि मेनली ईरान और नॉर्दर्न अफगानिस्तान को रूल करता था, और दूसरा ghurid empire जो अफगानिस्तान के घुर नाम की जगह से शुरू हुआ था, ये दोनों एस्टैब्लिश होते हैं। तो सेल्जुक्स के बिखरने के बाद यहाँ पर ख्वाराज़िमी और ghurids, ये दो एम्पायर एस्टैब्लिश हो जाते हैं। घुरीद जहाँ से ओरिजिनेट हुए थे, घोर या घुर नाम का जो प्रोविंस है वो आज भी अफगानिस्तान में मौजूद है। So this is the district of Ghor in central Afghanistan. ये घुरीद जो है ना, ये पहले गजनी के सल्तनत के अधीन आते थे। They were the vassals of the Ghazni. तो जब गजनी बहुत पावरफुल था उस समय ये गजनी की आर्मी में थे, लेकिन जैसे ही गजनी सल्तनत कमज़ोर होती है, सेल्जुक्स कमज़ोर होते हैं, तो इन्होंने अपने लिए एक एम्पायर कार्व आउट कर लिया यहाँ अफगानिस्तान में। ghurids में दो ही नाम आपको याद रखने हैं, उनमें पहला है सुल्तान अलाउद्दीन का, जिसको टाइटल दिया गया था जहान सोज। जहान सोज का मतलब होता है पर्शियन में जो दुनिया को जला देगा, the world burner. तो इतनी लड़ाइयाँ लड़ी, इतने शहर जलाए कि आदमी का नाम ही जहान सोज रख दिया गया। तो इसने गजनी पर हमला करके गजनी शहर को पूरा धरती में मिला दिया। आज गजनी एक छोटा सा गांव है, it was the capital, पहले बहुत बड़ा शहर था, लेकिन इस हमले के बाद से गजनी आज केवल एक गांव बनकर रह गया है, छोटा सा कस्बा है, बहुत बड़ा शहर नहीं है। और जो वहाँ के पुराने किले वगैरह हैं वो इतने अच्छी कंडीशंस में आज नहीं देखने को मिलते। तो ये गजनी पर हमला करके इन्होंने गजनवीद से अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लिया, लेकिन इनके पड़ोस में ख्वाराज़िमी जो एम्पायर था ये ज़्यादा ताकतवर बन गया, और इसी ख्वाराज़िमी एम्पायर से ये लोहा लेने के लिए इस तरफ नहीं जा पाए। ख्वाराज़िमी के बदले इन्होंने अपनी दृष्टि भारत की तरफ गड़ा दी। तो ghurid empire उधर उत्तर और पश्चिम की दिशा में बढ़ नहीं सकता था because of the Khwarazmi empire, ये ज़्यादा पावरफुल थे, इसके लिए भारत की तरफ उन्होंने अपना रुख किया। तो मैंने आपको बताया था दो ही राजाओं के नाम या सुल्तान के नाम यहाँ पर याद करने हैं, सुल्तान अलाउद्दीन और सेकंड is सुल्तान शहाबुद्दीन मोहम्मद उर्फ muhammad ghori. तो हम इतिहास में, भारत के इतिहास में muhammad ghori के नाम से इन्हें जानते हैं। ओरिजिनल नाम था शहाबुद्दीन या सिहाबुद्दीन। कभी कभी क्वेश्चन टफ बनाने के लिए आपसे ओरिजिनल नाम पूछा जा सकता है, मुइजुद्दीन नाम भी पूछा जा सकता है, तो एक बार दिमाग में रख लेना। अब घोरी डायनेस्टी में एक ट्रेडिशन था कि दो भाई साथ साथ में रूल करते हैं। तो यहाँ पर भी ऐसा ही था कि घोरी ब्रदर्स थे, उनमें से एक भाई था Muhammad Ghori, Shahabuddin Muhammad Ghori, he ruled with along with his brother. तो ये अपने भैया के साथ में रूल किया करते थे। तो बड़े भैया घुर में तैनात थे और ये छोटे भाई जो हैं ये इधर उधर लड़ाई लड़ने के लिए घूमा करते थे। तो धीरे धीरे ghurid empire ने यहाँ पर जो लेटर गजनवीद थे, एक छोटा सा गजनवीद का जो पार्ट है वो यहाँ पंजाब में रूल कर रहा था, उसको हराया। उसके बाद इन्होंने आगे अपने अटैक्स करते गए पंजाब, फिर आगे गंगा यमुना जो दोआब वाला रीजन है इस तरफ। और यहाँ पर वो किससे टकराते हैं? उत्तर भारत में सबसे पावरफुल राजा थे उस समय चाहमान। तो चाहमान या chauhan dynasty जो अजमेर से रूल करती थी, लेकिन अब दिल्ली में भी उसका पावर बेस आ गया था। So it had two power base, Ajmer and Delhi. यहाँ से रूल करने वाले चौहान से इनकी टकराव इनका टकराव होता है।
चौहान तोमर से दिल्ली जीत चुके थे ऑलरेडी इस समय तक, तो आपको याद होगा ये सब हमने शुरुआती लेक्चर्स में डिस्कस भी किया था जब राजपूत एज को मैंने आपको बताया था। तो दिल्ली अब चौहान्स के कंट्रोल में था और चौहान पावर जो है वो धीरे धीरे पंजाब की तरफ बढ़ रहा था। तो ये एक बॉर्डर रीजन सा बन चुका था और यहाँ एक पावर वैक्यूम था, क्योंकि लेटर गजनवीज हार गए थे, कमज़ोर थे, और यहाँ पर चौहान जो है वो अजमेर दिल्ली से पंजाब की तरह की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। और chauhan dynasty में एक बहुत ही जवान लड़का गद्दी पर बैठता है ग्यारह साल की उम्र में, एक छोटा सा बच्चा पृथ्वीराज तृतीय। He was the third king who was named as Prithviraj in this dynasty, इसीलिए इनको पृथ्वीराज the third भी कहते हैं। तो prithviraj chauhan ये ग्यारह साल की उम्र में गद्दी पर बैठते हैं और सोलह की उम्र के बाद से ये लगातार लड़ाई लड़ना स्टार्ट कर देते हैं। So he was born some time around eleven sixty six, उन्नीस सौ अस्सी का जो ये दशक, ग्यारह सौ अस्सी का जो ये दशक है, इस समय ये कई सारी लड़ाइयाँ लड़ते हैं। He starts attacking each and every neighbouring kingdom. तो ये चहमान जो हैं इधर परमार से, गुजरात के चालुक्य या सोलंकी से, कन्नौज के गढ़वाल से, यहाँ बुंदेलखंड के चंदेला से, सभी जगह लड़ाइयाँ शुरू कर देते हैं। तो इन्होंने अपना एम्पायर एक्सपांड करने के लिए, ऑफकोर्स हर कोई बढ़ना चाहता है, ग्रो करना चाहता है, तो वो पड़ोसी राज्यों पर लगातार हमले करते हैं और लगभग सभी के सामने जीत जाते हैं। तो सोलह साल की उम्र से पृथ्वीराज तृतीय ने एक बहुत शानदार मिलिट्री करियर अपना शुरू किया और लगातार कई सालों तक लड़ाइयाँ लड़ी। कुछ लड़ाइयाँ हारी, कुछ ज़्यादातर जीत गई, जीत ली। तो prithviraj chauhan का one of the first attacks था बुंदेलखंड पर। बुंदेलखंड में एक बहुत इंपॉर्टेंट लड़ाई होती है, याद रखिएगा, ईयर भी इंपॉर्टेंट है, नाम भी इंपॉर्टेंट है, बैटल ऑफ महोबा। तो बुंदेलखंड में जो चंदेल रूलर्स थे वो महोबा और कालिंजर के किले से रूल किया करते थे। तो यहाँ पर एक लड़ाई होती है ग्यारह सौ बयासी में, और इस लड़ाई में बहुत ही फेमस आर्मी कमांडर्स महोबा के या चंदेल डायनेस्टी के अल्हा और उदल, इनकी मृत्यु हो जाती है लड़ते हुए। अल्हा उदल के गीत आज भी बुंदेलखंड में गाए जाते हैं। आप में से अगर कोई बुंदेलखंड से है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा कि क्या आप किसी अल्हा उदल के लोकगीत को जानते हैं या नहीं। तो बहुत ही हीरोइकली ये लड़ते हुए prithviraj chauhan की आर्मी से हार जाते हैं। और जो राजा थे उनका नाम था पारमल चंदेला। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, Parmal Chandela was the ruler जिसे prithviraj chauhan ने अपने सामने हराया था। चंदेला को हराने के बाद नेक्स्ट टारगेट था इनका यहाँ दक्षिण राजस्थान के परमार और गुजरात के चालुक्य या फिर सोलंकी। याद करो सोलंकी डायनेस्टी के बारे में हमने पिछले लेक्चर्स में भी पढ़ा था। तो गुजरात पर जब इन्होंने अटैक किया तब यहाँ पर पृथ्वीराज की हार हो जाती है। देखो यहाँ पर हिस्टोरियंस दो तीन इंस्टेंसेस बताते हैं, तो एक लड़ाई नहीं हुई थी, मल्टीपल लड़ाई होती है जिसमें से कुछ में इनकी हार भी हुई, कुछ में जीत हुई। अल्टीमेटली दोनों डायनेस्टीज आपस में समझौता कर लेती हैं और एक बॉर्डर तय कर लेते हैं which is रफली equal to today's Gujarat and Rajasthan border. तो ये तय करते हैं कि अब बहुत लड़ाई हो गई, हम आपस में समझौता करके शांति बहाल कर देते हैं। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि भीमदेव सोलंकी या भीमदेव चालुक्य डायनेस्टी के जो रूलर थे, he is Bhim the second, ठीक है। भीम the first कौन से हैं? रानी की वाव वाले, वो भीम फर्स्ट थे इलेवेंथ सेंचुरी में, ये भीमदेव सेकंड है। तो ये भीम सोलंकी जो हैं इनसे हार जाते हैं prithviraj chauhan, लेकिन बाद में इनकी आर्मी फिर से एक बार हरा देती है गुजरात की आर्मीज को। Ultimately they have a peace treaty. एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा कि इसी गुजरात के रूलर भीमा the second पर ghurid empire ने या घोरी की आर्मी ने भी हमला किया था पहले और इन्हें भी हराया जा चुका था। So Bhima the second had defeated Muhammad Ghori. तो केवल prithviraj chauhan अकेले राजा नहीं थे भारत में जिन्होंने घोरी को हराया था, he was also defeated by Bhima the second of Gujarat. Okay, और वो वापस चला गया था, ये भी इलेवन हंड्रेड एटीज़ की बात है। अब दक्षिण में अपना एम्पायर आगे ना बढ़ा पाने के कारण prithviraj chauhan ने उत्तर दिशा में एक्सपांड करने की सोची। तो यहाँ दिल्ली और अजमेर से रूल करते हुए इन्होंने पंजाब की तरफ अपनी आर्मीज भेजी और तबर हिंद नाम की जो जगह है, which is today's Bathinda, तो बठिंडा शहर जो है ये तबर हिंद कहलाता था। तबर हिंद का लिटरली मीनिंग होता है the gateway to India, Tabar e Hind, the gate of India. तो जितने भी सेंट्रल एशियन इन्वेजन्स या तुर्किक हमले हुए थे वो सारे यहीं से होते थे, इसी रास्ते से। तो उन्होंने इसे नाम दे दिया था तबर ए हिंद और आज हम इसे बठिंडा कहते हैं। तो काफ़ी पुराना किला है ये, in fact this has been there since the Kushan time period, उस समय से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिटी था। एनीवेज, तो यहाँ तबर हिंद में prithviraj chauhan और muhammad ghori की टकरार होती है। तो अब आप समझ पा रहे होंगे कि तबर हिंद या फिर battle of tarain, जो लगभग यहाँ पे ही हरियाणा में पानीपत के आसपास हुई थी, इस एरिया में इनकी लड़ाई क्यों होती है? Because they both were trying to expand. यहाँ से ghurid empire और यहाँ से चौहान एम्पायर, ये दोनों ही बढ़ रहे थे आगे और पंजाब इनका बैटल जोन बन जाता है। सो पंजाब और प्रेजेंट डे हरियाणा। muhammad ghori के बारे में कुछ बेसिक बातें आपको पता होनी चाहिए। इलेवन सेवेंटी थ्री ये गद्दी पर बैठते हैं, बारह सौ छह में डेथ हो जाती है। सुल्तान ऑफ घोर इलेवन सेवेंटी फाइव में मुल्तान और उच्च पर हमला कर दिया था। गोमल पास से अपनी आर्मी लेकर आए थे। ये गोमल पास को कोई यूज़ नहीं करता था, he was one of the only kings ever to use this pass. तो आमतौर पर गोमल पास का इस्तेमाल नहीं होता। एक दूसरा पास हर कोई इस्तेमाल करता है, खैबर पास, जो यहाँ पर पेशावर के पास स्थित है। लेकिन muhammad ghori ने अपनी आर्मी चुपके से इस गोमल पास से पार करवाई and then he attacked Multan. तो ये वाला जो पाकिस्तान का पंजाब या मुल्तान वाला एरिया है, ये पूरा अटैक करके जीत लिया था। और इलेवन सेवेंटी एट में थार रेगिस्तान क्रॉस करके गुजरात पे भी अटैक किया, just like Mohammad Ghazni, but this time इन्हें हरा दिया गया Bhima the second Solanki dynasty के द्वारा। अब इन्होंने पंजाब की तरफ अपनी आंखें गड़ा ली कि पंजाब को पूरा जीतना है, क्योंकि पंजाब बहुत फर्टाइल एरिया था और भविष्य में दिल्ली और गंगा यमुना बेल्ट पर हमला करना है, तो पंजाब को एक अच्छा बेस बनाया जा सकता है। तो ग्यारह सौ छियासी में ये पंजाब एरिया को अपने कंट्रोल में ले लेते हैं। यहाँ पे जो कुछ लोकल रूलर्स थे उनसे जीत लिया जाता है पंजाब। और इसी लड़ाई में पहली बार कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि इनका एक स्लेव था, गुलाम था, उसे एज ए जनरल इस्तेमाल किया जाता है। He is given the charge of the army. तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो बाद में स्लेव डायनेस्टी की स्थापना करेंगे, ये यहाँ पर पहली बार आर्मी जनरल के रूप में लड़ाई लड़ते हैं। अब prithviraj chauhan ये देख रहे थे कि उत्तर दिशा से ये ghurid empire आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, Muhammad Ghori is trying to attack, Punjab को अपने कंट्रोल में भी ले लिया है। तो इन्होंने एक कॉन्फेडरेसी इकट्ठा करी। कॉन्फेडरेसी का मतलब होता है कि छोटे बड़े जितने भी राजा थे उनसे मदद मांगी, हम सब मिलकर लड़ाई लड़ते हैं घोरी से, क्योंकि घोरी की आर्मी काफ़ी पावरफुल थी, ये बात सभी को पता थी, इसीलिए prithviraj chauhan ने अपने आसपास के राजाओं से मदद मांगी। ज़्यादातर छोटे राजाओं ने हेल्प कर दी, बहुत बड़े राजाओं ने हेल्प नहीं करी। कारण क्या था? ऑफकोर्स prithviraj chauhan खुद पहले उन पर अटैक कर चुके थे, इतने सालों से लड़ाइयाँ चल रही थी आपस में, तो ज़्यादा बड़े राजा जैसे कि चंदेल एटसेट्रा ये हेल्प करने के मूड में नहीं थे। इसीलिए कहते हैं कि कभी बहुत ज़्यादा दुश्मन नहीं बनाने चाहिए इंसान को। तो यहाँ पर Ghurids versus the Chauhan confederacy, इनकी लड़ाई होती है तराइन नाम की जगह पर। अब तराइन ये कहाँ पर स्थित है? देखो तराइन जो है ये दिल्ली से कुछ ही किलोमीटर उत्तर में स्थित है। पानीपत के पड़ोस वाला जो ज़िला है करनाल हरियाणा में, वहाँ पर ये आता है तराइन। तराउरी नाम का एक गांव है जिसको बाद में तराइन कहा जाने लगा था। तो ये तराइन की बैटल होती है इलेवन नाइन्टी वन में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, one of the most important battles of North India, उत्तर भारत के इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण लड़ाइयों में से एक battle of tarain. दो लड़ाइयाँ होती है battle of tarain eleven ninety one में, पहली वाली यहाँ पर muhammad ghori की आर्मी को हरा दिया जाता है। तो Chauhan under the leadership of Prithviraj ये muhammad ghori को हराते हैं और घोरी यहाँ से भागते हुए पहुंच जाते हैं कहाँ तक, ये तबर हिंद पहुंचते हैं। तो तबर हिंद का जो किला है बठिंडा का, वो बहुत ही मजबूत किला है और इस किले में जाकर ये बैठ जाते हैं। बारह महीने तक prithviraj chauhan की आर्मी इस किले के बाहर बैठी रहती है और अल्टीमेटली ये घोरी की आर्मी सरेंडर कर देती है। लेकिन तबर हिंद की इस घेराबंदी से किसी तरह से muhammad ghori बच निकलते हैं और ये पहुंच जाते हैं अफगानिस्तान, यहाँ गजनी में, और यहाँ पर जाकर एक नई आर्मी रेज करते हैं। तो he was very much upset, बहुत दुखी थे कि मैं लड़ाई कैसे हार गया, ये पहली इनकी बड़ी हार थी करियर की। तो इन्होंने एक और बड़ी आर्मी इकट्ठा करी और अच्छे लड़ाकों को हायर किया, अच्छे अच्छे तुर्क फाइटर्स को बुलाया गया, घुड़सवारों को बुलाया गया और और बेहतर आर्मी लेकर ये फिर से नेक्स्ट ईयर ही भारत की तरफ आ जाते हैं। तो तबर हिंद की जो सीज है ये बहुत लंबी चल गई थी और इसके कारण क्या हुआ था, चौहान आर्मीज काफ़ी थक गई थी। जो बारह महीने तक आर्मी अगर एक शहर के बाहर बैठी है, लड़ाई नहीं हो रही, तो उसके कारण आर्मीज थोड़ी सी you know demoralise सी हो जाती हैं। तो अब बारह महीने बाद फिर से जब muhammad ghori आर्मी लेकर आता है तो इस समय इनसे लड़ने के लिए इतना स्ट्रॉन्ग कोएलिशन नहीं था जितना फर्स्ट battle of tarain में था। तो सेकंड battle of tarain जब होती है, इसमें muhammad ghori बड़ा अटैक करते हैं और इस लड़ाई में अल्टीमेटली prithviraj chauhan की हार हो जाती है। और ये कॉन्फेडरेसी थोड़ी सी और भी कमजोर हो गई थी क्योंकि कई सोर्सेज कहते हैं कि Jaichandra who was the Gahadwal ruler of Kannauj, इन्होंने मदद करने से मना कर दिया था। अब देखो, मदद करने से इसलिए मना किया था क्योंकि आपस में इन दोनों की भी टकरार चलती थी। आप देखिए ये दोनों पड़ोसी हैं, तो ये गढ़वाल किंगडम जिसका कैपिटल कन्नौज में था, कन्नौज गंगा नदी के किनारे है, बिल्कुल गंगा यमुना जो फर्टाइल बेल्ट है उसका सेंटर, तो ये यहाँ पर गढ़वाल किंगडम, यहाँ पर ये चौहान्स का किंगडम, तो दोनों पड़ोसी थे, आपस में दोनों की टकरार बहुत सालों से चल रही थी और जयचंद्र ने यहाँ पर हेल्प नहीं करी, which was a very normal thing of that time. ये कोई धोखाधड़ी या देश के साथ गद्दारी नहीं थी, because a there was no concept of देश, कोई देश का कॉन्सेप्ट नहीं था इस समय, सब अपनी अपनी लड़ाई लड़ रहे थे, सारे राजा जो हैं वो अपने किंगडम को बढ़ाना चाहते थे। लेकिन कुछ हिस्टोरियंस ये कहते हैं बेस्ड ऑन पृथ्वीराज रासो, जो कि prithviraj chauhan के राज दरबारी ने लिखी थी, उस किताब में ये बताया गया है कि prithviraj chauhan ने जयचंद्र की बेटी संयोगिता से शादी कर ली थी against the wishes of Jaichandra. तो वो एक लंबी चौड़ी कहानी है जो आप लोग शायद बचपन में सुन चुके होंगे या फिर कई जगह आप सोर्सेज में पढ़ते हैं कि स्वयंवर हुआ, वहाँ पर चुपके से पहुँच जाते हैं अपनी आर्मी के सौ सैनिकों के साथ, संयोगिता को लेकर भाग जाते हैं कन्नौज से। लेकिन ये देखो सब कहानी है, it is court poetry. तो केवल पृथ्वीराज रासो जो है वो थोड़ा सा उसके अंदर एक्स्ट्रापोलेट भी किया गया है और उसमें ये कहानी लिखी है। मोस्ट प्रोबेबली जो रीज़न था वो यही था कि दोनों किंगडम्स के बीच में जो लड़ाई थी उसके कारण जयचंद्र ने डायरेक्टली हेल्प नहीं करी। तो देखो एक्सपेक्टेड भी नहीं होता कि राजा आएगा ही आएगा हेल्प करने के लिए, ये मर्जी होती है सभी राजाओं की। तो इसीलिए मैं ये पॉइंट एम्फेसाइज कर रहा हूँ क्योंकि एक बहुत ही गलत नैरेटिव सा बना दिया गया है पिछले पचास सत्तर सालों में कि जयचंद्र ने देश को धोखा दे दिया। अब अगर धोखा ही देना होता तो फिर अगले ही साल इनकी लड़ाई वापस बैटल ऑफ चंडावर क्यों होती। तो अभी आप आगे देखेंगे कुछ ही मिनट में आप देखोगे कि घोरी और जयचंद्र की भी लड़ाई होती है just after two years, right. तो ये खुद भी घोरी से लड़े थे। तो बस मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि थोड़ा इतिहास को इतिहास के नजरिए से पढ़ा करो। अब muhammad ghori काफ़ी अच्छी आर्मी इस बार लेकर आया था। सेकंड बैटल of tarain में एक लाख बीस हज़ार की आर्मी थी, काफ़ी अच्छे हैवी कैवलरी है, कैवलरी यानी कि घुड़सवार सेना बहुत अच्छे से आर्मर वार्मर के साथ आए थे और इस लड़ाई में चौहान आर्मी हार जाती है। इस लड़ाई के बाद prithviraj chauhan के साथ क्या होता है इसको लेकर अलग अलग हिस्ट्री के सोर्सेस अलग अलग बातें कहते हैं। पहली बात यह कही जाती है कि लड़ाई लड़ते वक्त इनकी मौत हो जाती है मैदान पर ही। सेकंड, इन्हें सिरसा से, मतलब ये लड़ाई के मैदान से चले गए थे और बचते हुए अपने किंगडम वापस जाना चाह रहे थे, लेकिन सिरसा में इन्हें पकड़ लिया ghurid आर्मी ने पीछा करते हुए और वहां पर इन्हें एग्जीक्यूट कर दिया गया। तीसरा ये कि prithviraj chauhan को बंदी बनाकर ये कहा गया कि अब आप हमारे अंडर रूल करेंगे। तो जो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट था कि सुजरेनिटी एक्सेप्ट कर लो, आप हमारे अधीन रहो, हमारे वसाल बन जाओ। तो prithviraj chauhan को अजमेर भेजकर अजमेर में उन्हें फिर से एक राजा के रूप में स्थापित कर दिया, लेकिन अब वो ghurid empire के अधीन है। और एक और सोर्स ये कहता है कि prithviraj chauhan की तो डेथ हो गई थी और उनके छोटे से बेटे गोविंद राज को, who was a minor, ये छोटा था इनका बेटा, तो गोविंद राज को वहां पर राजगद्दी पर बिठा दिया गया और गोविंद राज को कहा कि तुम ghurid empire के अधीन आते हो। ओके, और ये मल्टीपल सोर्सेज हैं। अब एग्जैक्टली कौन सी कहानी सच है क्या नहीं है इसके बारे में आज भी बहुत कुछ डिस्कशन डिबेट चलता है, but whatever it was, Ajmer में चौहान राजा कोई ना कोई था, इसके हमें पुख्ता प्रमाण मिलते हैं क्योंकि सिक्के मिले हैं हमें after the attack of Ghori, जो वहां पर सिक्के बनवाए जाते थे उनमें घोरी का भी नाम मिला है, राइट। तो इसीलिए ये हम कह सकते हैं फॉर श्योर कि अजमेर में कोई ना कोई चौहान रूलर ज़रूर था। हाँ, और जो लोकल chauhan dynasty के बारे में जो स्टोरीज़ हैं उनमें यह भी बताया जाता है कि गोविंद राज जो कि एक बच्चा था उसे बाद में उसी के चाचा ने गद्दी से हटा दिया और उसने जाकर रणथंबोर में बाद में एक नई chauhan dynasty शुरू करी, तो ये रणथंबोर के चौहान कहलाए, ठीक है। तो पृथ्वीराज का बेटा गोविंद राज जो हैं ये आगे चलकर रणथंबोर में एक नई chauhan dynasty स्टार्ट करते हैं और इसी में एक फेमस रूलर होते हैं आगे चलकर हम्मीर। तो हम्मीर देव चौहान जो हैं, ये आगे इनका नाम आ जाएगा नेक्स्ट लेक्चर्स में। तो ये उसी रणथंबोर वाली chauhan dynasty के थे। तो बेसिकली आपको ये ध्यान में रखना है कि अजमेर में एक चौहान रूलर थे, आइदर it was Prithviraj और his son. और कहानी ये भी है कि अजमेर में जब पृथ्वीराज को वापस बिठाया गया तो इन्होंने बगावत करने की कोशिश करी, जो लोकल घुरीद गवर्नर था उसके खिलाफ उन्होंने आर्मी लेकर फाइट करने की कोशिश करी, तो अब इन्हें मार दिया गया था आफ्टर सम मंथ्स, कुछ महीनों के बाद इन्हें मार दिया जाता है। जो भी हो, ultimately Prithviraj Chauhan was no longer the ruler और chauhan dynasty का पावर अब पूरी तरह से दिल्ली से समाप्त हो चुका है। अजमेर में वो रूल कर रहे हैं लेकिन वहां पर भी वो ghurids के अंडर में है। अब muhammad ghori का नेक्स्ट टारगेट था पड़ोसी गढ़वाल किंगडम। जी हाँ, वही जयचंद्र का किंगडम, कैपिटल था इसका कन्नौज। तो सेकंड battle of tarain में जीतने के बाद muhammad ghori तो फिर से चला जाता है अफगानिस्तान और यहाँ पर पीछे वो अपने कुछ आर्मी जनरल्स को छोड़कर चला गया और उन्हीं आर्मी जनरल्स ने जयचंद्र के एरिया में यानी कि गढ़वाल किंगडम में लगातार हमले करने स्टार्ट कर दिए। तो अब जयचंद्र की प्रॉब्लम ये थी कि ये कुछ साल पहले ही सेन राजाओं से हारे थे। तो बंगाल में एक सेन डायनेस्टी थी जिसके बारे में अभी हम चर्चा करते हैं, फिर वापस जयचंद्र पर आएंगे। तो ये जो सेन डायनेस्टी है ये यहाँ पर बंगाल में थी, इधर यहाँ पर बीच में गढ़वाल डायनेस्टी थी जो रूल कर रही थी, और घुरीद जो हैं वो दिल्ली अजमेर में पूरी तरह से एस्टैब्लिश थे। तो इनको बढ़ना था बंगाल की तरफ, तो ये जयचंद्र की टेरिटरी से होते हुए बंगाल पर हमला कर देते हैं और ग्यारह सौ बानवे और ग्यारह सौ चौरानवे के बीच में लगातार ये अटैक्स करते रहते हैं। इनफैक्ट बारह सौ छह तक आर्मी जनरल्स जो ghurid empire के थे वो लगातार इस एरिया को अपने कंट्रोल में रखते हैं, गंगा जमुना दोआब को। तो सेन डायनेस्टी कहाँ से आई है याद करो, पाल डायनेस्टी के बारे में हमने पढ़ा था शुरुआती लेक्चर में। तो ये पाल डायनेस्टी को हटाकर ही सेन डायनेस्टी पावर में आ जाती है। ये ओरिजिनली कर्नाटका से थे सेन किंग्स, ऐसा बताया जाता है। एक हज़ार सत्तर से बारह सौ तीस तक इनका शासन है। Founder is Samant Sen. इस डायनेस्टी में केवल तीन नाम आपको याद रखने हैं। फाउंडर सामंत सेन है, फिर Ballal Sen who was a very powerful ruler, तो ये वो शासक है जिन्होंने कई पड़ोसी राजाओं को हराया, किंगडम को अच्छा पावरफुल बनाया, और लक्ष्मण सेन जिनके टाइम पीरियड में ये लगातार अटैक्स होते हैं फ्रॉम the ghurids. तो बल्लाल सेन ने गौड़ को जीत लिया था पाल डायनेस्टी से। Gaur was the capital of the Pal rulers, और ये बंगाल डेल्टा को पूरा अपने कंट्रोल में लिया। इनका कैपिटल था नवद्वीप जो कि नादिया डिस्ट्रिक्ट में आज के समय में स्थित है। बल्लाल सेन ने शादी करी थी रमा देवी से, who was from the western Chalukya dynasty. तो इसका मतलब है कि ये दक्षिण भारत के जो राजा हैं उनसे घनिष्ठ संबंध रखते थे, उनसे सोशल कॉन्टैक्ट रखते थे, और ये इसीलिए भी था क्योंकि ये दक्षिण भारत से यहाँ पर माइग्रेट करे थे। ग्यारह सौ उन्यासी में लक्ष्मण सेन राजा बनते हैं, बीस साल तक बंगाल को अच्छी तरह से रूल किया। सेन एम्पायर को ओडिशा, बिहार और वाराणसी तक इन्होंने एक्सपांड कर दिया। तो लक्ष्मण सेन एक काफ़ी पावरफुल रूलर थे। अब battle of tarain के बाद muhammad ghori तो फिर से चले गए थे अफगानिस्तान और यहाँ पर पीछे छोड़ गए थे अपने स्लेव जनरल्स को। कुतुबुद्दीन ऐबक ये एक गुलाम आर्मी जनरल थे और इन्हीं को इंचार्ज बना दिया गया था भारत के नॉर्दर्न पार्ट्स का।
एक और आदमी जनरल का आगे नाम आएगा बख्तियार खिलजी, वो भी अभी हम डिस्कस करेंगे। तो ग्यारह सौ बानवे से चौरानवे तक लगातार ये तुर्क्स की जो आर्मीज़ हैं ये गढ़वाल किंगडम से होते हुए बंगाल पर हमला कर रही थी। ग्यारह सौ चौरानवे में फाइनली muhammad ghori फिर से भारत आता है। कारण क्या है कि अब गढ़वाल काफ़ी पावरफुल हो रहा हो रहे थे और टकराव हो रहा था, तो अब इनसे लड़ाई होती है बैटल ऑफ चंडावर। ये चंडावर नाम की जो जगह है आज के फिरोजाबाद ज़िले में आती है। तो गंगा नदी वाला जो ये एरिया है कन्नौज फिरोजाबाद, इस जगह पर ये लड़ाई होती है battle of Chandawar, very important battle. और यहाँ पर घोरी वर्सेस जयचंद्र की लड़ाई में muhammad ghori is victorious. हालांकि इस लड़ाई में बताया जाता है कि जयचंद्र की आर्मी जीत रही थी, लेकिन ऐन वक्त पर एक तीर उड़ता हुआ आया और जयचंद्र की आंख में लगा और जयचंद्र नीचे गिर जाते हैं अपने घोड़े या हाथी से, और उसके बाद उनकी आर्मी हार जाती है। ये कहानी आप कई बैटल्स में आगे सुन लोगे, ये सेम कहानी बहुत जगह रिपीट होती है भारत के इतिहास में। muhammad ghori जयचंद्र को हराने के बाद बनारस जाते हैं और बनारस जाकर सारे मंदिरों को वहाँ तोड़ दिया जाता है। तो इनकी जो ये आर्मी थी तुर्क्स की, इन्होंने बहुत मंदिरों को तोड़ा, कई सारे जो खजाने थे उनको लूटा गया, मंदिरों में जो सोना था, जेवरात थे, सब कुछ लेकर ये चले गए फिर से अपने अफगानिस्तान वाले एरिया में या फिर लूट कर ले गए। तो बनारस शहर को तबाह कर दिया गया था। Not even not just Banaras बल्कि अजमेर जो सिटी है, अजय मेरू उसका नाम था, अजमेर में भी कई सारे मंदिर थे जिन्हें ग्यारह सौ बानवे में बैटल of tarain के बाद तोड़ा गया था और तबाह किया गया था। उसके बाद घोरी ने अपने किंगडम को प्रोटेक्ट करने के लिए बयाना और ग्वालियर के किलों को जीता। देखो, कोई भी एम्पायर अब जो उत्तर भारत में एस्टैब्लिश होना चाहता है दिल्ली में, उसके साथ प्रॉब्लम ये आती है कि यहाँ राजस्थान से अटैक किया जा सकता है उस पर, क्योंकि ये एरिया तो पूरा प्लेन्स का एरिया है, मैदानी इलाका है, और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए आपको ये जो अरावली की पहाड़ियाँ या फिर ये जो विंध्याचल की पहाड़ियाँ हैं, इनकी तरफ से प्रोटेक्शन चाहिए। तो यहाँ ग्वालियर का किला और यहाँ कहीं बयाना का किला है राजस्थान में, तो इन दो किलों को और यहाँ कालिंजर को अपने कंट्रोल में करना बहुत ज़रूरी होता है। Somewhere here is Kalinjar. तो ये वाला जो फ्लैंक है, फ्लैंक होता है आपकी साइड, इस साइड को प्रोटेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और थ्रू आउट medieval history आप देखोगे कि यही ट्रेंड रहेगा, जो भी पहले दिल्ली को जीतेगा वो यही कोशिश करता है कि ग्वालियर और बयाना को अपने कंट्रोल में ले ले, रणथंबोर को अपने कंट्रोल में ले ले, because these are all places from where Delhi and Agra can be attacked. तो बयाना ग्वालियर को घोरी अपने कंट्रोल में लेता है। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है कि महोबा, कालिंजर, खजुराहो इन पर हमला किया जाए। तो ये सभी चंदेल राजा के एरियाज थे, तो चंदेला राजाओं से कलिंजर जीत लिया जाता है। कलिंजर एक बहुत ही मजबूत किला था। तो ये अब फ्लैंक इनकी सिक्योर हो गई है। फ्लैंक का मतलब है कि यहाँ अगर आपका साम्राज्य है तो साइड आपकी पूरी सिक्योर हो गई है। अब उस समय के सिक्के देखिए आप, मैंने आपको बताया था कि prithviraj chauhan की डिफीट के बावजूद एक हिंदू राजा अजमेर पर शासन कर रहे थे। इसके प्रमाण कैसे मिलते हैं? क्योंकि हमें सिक्के मिले हैं जिनमें एक तरफ हिंदू गॉडेस लक्ष्मी की आपको यहाँ पर आकृति देखने को मिलेगी, लेकिन नाम किसका लिखा हुआ है? नाम लिखा हुआ है मोहम्मद इब्न सम, यानी कि muhammad ghori. अब दिल्ली के चहमान और कन्नौज के गढ़वाल्स को हराकर ये तुर्किक एम्पायर उत्तर भारत में अपने आप को अच्छे से स्थापित कर चुका है। लाहौर इनके कंट्रोल में है, मुल्तान इनके कंट्रोल में है, दिल्ली, अजमेर, बनारस, सब कुछ इनके कंट्रोल में है और ये अब बंगाल को भी अपने कब्जे में जमा लेंगे। बताता हूँ कैसे। तो दोआब रीजन पूरा सिक्योर हो चुका है और अब इनका टारगेट क्या है, गुजरात। तो गुजरात और मालवा नेचुरल बॉर्डर्स हैं, अब इन पर हमला करना ज़रूरी है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक को भेजा गया गुजरात अटैक करने के लिए, लेकिन यहाँ पर जो राजा थे भीमा the second, वो हार तो जाते हैं लेकिन गुजरात को कुतुबुद्दीन ऐबक अपने साम्राज्य में नहीं जोड़ पाता। कारण क्या है कि देखो गुजरात भी बहुत बड़ा है अपने आप में, it's a vast province, तो इसको कंट्रोल करना इतना आसान नहीं था। इनकी आर्मी को फिर से यहाँ से जाना पड़ता है एंड जो यहाँ के लोकल रूलर हैं वो अपने आप को फिर से स्थापित कर देते हैं। बट डेफिनेटली गुजरात के जो सोलंकीज हैं वो काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं इस हमले के बाद, और कुछ साल बाद आप देखोगे कि अल्टीमेटली they are defeated. अब दूसरी तरफ बंगाल में क्या कहानी चल रही है, तो देखो यहाँ कुतुबुद्दीन ऐबक को ये वाला एरिया दे दिया और बख्तियार खिलजी को दे दिया गया टारगेट कि तुम जाओ ईस्ट की तरफ। तो muhammad ghori खुद कहाँ से रूल कर रहा था, यहाँ गजनी से, ठीक है। भाई को दे दिया था घुर, खुद के पास था गजनी। कुतुबुद्दीन ऐबक को बिठा दिया दिल्ली में और बख्तियार खिलजी को बोला कि तुम जाओ बंगाल की तरफ और बंगाल जीत कर लाओ। तो एक और स्लेव जनरल है बख्तियार खिलजी, ये सभी देखो लेवल में बराबर थे। इनफैक्ट बख्तियार खिलजी की डेथ नहीं होती तो प्रॉबेबली ये अपना खुद का किंगडम एस्टैब्लिश कर लेता, कर ही लिया था इसने, खिलजी डायनेस्टी अपनी बना दी थी इसने, स्टार्ट कर दी थी यहाँ पर। तो बख्तियार खिलजी को बनारस से आगे का एरिया का इंचार्ज बनाया गया था और इन्हें कहा कि बंगाल जीत कर ले आओ। तो ये बिहार में लगातार हमले करते रहते हैं और बिहार में सबसे बड़ा हमला हुआ था नालंदा और विक्रमशिला यूनिवर्सिटी पे। तो ये इतनी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं कि इनमें जब हमला हुआ और लाइब्रेरीज़ में आग लगी तो कई हफ्तों तक आग दहकती रही थी। इतनी किताबें थी यहाँ पर कि उन्हें जलने में भी हफ्ते लग गए थे। और जितने भी बुद्धिस्ट मॉन्क्स हैं उनको यहाँ पर मार दिया जाता है। It was a big massacre, कत्ले आम था बहुत बड़ा बुद्धिस्ट मॉन्क्स का। और ये दोनों ऐतिहासिक यूनिवर्सिटीज़ उसके बाद से हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती हैं और आज इनके केवल खंडर बचे हैं। तो ये दो महान यूनिवर्सिटीज़ जहाँ हज़ारों सालों से पढ़ाई चल रही थी, वेल not हज़ारों बट हाँ सैकड़ों सालों से पढ़ाई चल रही थी, इन यूनिवर्सिटीज़ को पूरी तरह तबाह कर दिया बख्तियार खिलजी ने। तो बख्तियार खिलजी के द्वारा जब ये अटैक होता है बिहार में, उससे बहुत पैसा भी मिला इसे, और बख्तियार खिलजी ने इस पैसे की बदौलत अपनी नई आर्मी यहाँ पर रिक्रूट करनी स्टार्ट कर दी। देखो जब आप पैसा देते हो तो कोई ना कोई लड़ने के लिए आ जाएगा आपके साथ, मर्सनरीज तो होते ही हैं। तो काफ़ी सारे फॉलोअर्स इनके साथ जुड़ते हैं और बड़ी आर्मी बनाकर अब ये टारगेट करते हैं कि बंगाल पे हमला करो। तो बंगाल पर हमला करना इतना आसान नहीं था। Bengal was a very powerful province. यहाँ की जो सेन डायनेस्टी के राजा हैं उनके पास अच्छी खासी आर्मी भी थी। तो अब इन्होंने क्या तरीका अपनाया, छल कपट से शासन को हासिल किया। So the story goes something like this कि नवद्वीप जो कैपिटल है इनका, यहाँ पर नादिया डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर नवद्वीप नाम का इनका कैपिटल सिटी है जो आज के समय में भी एक इंपॉर्टेंट पिलग्रिमेज सेंटर है। तो नवद्वीप में बहुत सारे फॉरेनर व्यापारी आते थे, अरब मर्चेंट्स आते थे, मतलब देश विदेश के लोग यहाँ आते थे व्यापार के लिए, क्योंकि मैरीटाइम ट्रेड था ना, ये नदी के किनारे है, यहाँ से डायरेक्ट बे ऑफ बंगाल की कनेक्टिविटी है। तो नवद्वीप के एक ट्रेड सेंटर होने का फायदा उठाया बख्तियार खिलजी ने। ये अपने अट्ठारह आदमियों को लेकर शहर में दाखिल होते हैं, ये कहकर कि हम तो घोड़े बेचने आए हैं, we are horse merchants from Central Asia. और काफ़ी कॉमन था, सेंट्रल एशिया से लोग घोड़े बेचने आया करते थे यहाँ पर, तो इन पर किसी ने शक भी नहीं किया। और अट्ठारह आदमियों के साथ इन्होंने सीधा पैलेस पर हमला करके वहाँ पर राजा को भागने पर मजबूर कर दिया। तो लक्ष्मण सेन ये अपना कैपिटल छोड़कर चले जाते हैं सोनार गांव, जो कि आज समय आज के समय बांग्लादेश में है, और ये बांग्लादेश से रूल करते हैं। तो कुल मिलाकर सेन डायनेस्टी की जो टेरिटरी है वो काफ़ी हद तक इनके हाथ से चली गई, लेकिन बांग्लादेश में ये फिर भी रूल करना कंटिन्यू करते हैं। तो इनका जो दूसरा कैपिटल था लखनौती, वो भी छीन लिया गया बख्तियार खिलजी के द्वारा अटैक करके। लखनौती और नवद्वीप इनके हाथ से चला गया, लेकिन जो आज का बांग्लादेश वाला एरिया है उस पर ये सेन डायनेस्टी रूल करती रहती है फ्रॉम सोनार गाँव, और ये कुछ और सालों तक रूल इनका चलता रहता है। सोनार गांव ढाका के पास में आज के समय स्थित है, लेकिन ये एरिया जो इनका कोर एरिया था ये इनके हाथ से चला गया। अब केवल ये यहाँ पर रूल कर रहे हैं सेन डायनेस्टी। अब इसके बाद बख्तियार खिलजी को लगा कि मैं आगे चाइना तक चला जाऊंगा, तो चाइना जाने का रास्ता क्या है? असम के थ्रू। तो इन्होंने यहाँ पर असम वैली में, ब्रह्मपुत्र वैली में हमला करने की प्लानिंग करी, और ये अपने आप को अभी तक बाय the way independent राजा घोषित कर चुके थे। कहने को ये गवर्नर थे, इनको बख्तियार खिलजी को लेटर भी भेज दिया गया था वहाँ से अफगानिस्तान से कि आपको हम बंगाल का गवर्नर बनाते हैं अंडर the ghurid empire. लेकिन बख्तियार खिलजी ने हंसते हुए बोला कि भाई साहब मुझे क्या गवर्नर बनाओगे, ये सब मैंने ही जीता है। तो यहाँ पर ये एज इंडिपेंडेंट रूल कर रहे थे, और इनफैक्ट इन्होंने अपनी एक छोटी सी खिलजी डायनेस्टी भी यहाँ पर एस्टैब्लिश कर ली थी। तो दिल्ली में खिलजी डायनेस्टी आने से पहले बंगाल में एक खिलजी डायनेस्टी शुरू हो चुकी थी। अब इनकी सबसे बड़ी गलती ये रही कि ब्रह्मपुत्र वैली में अटैक कर दिया। तो यहाँ पर कामरूप के जो राजा थे, माघ डायनेस्टी यहाँ पर थी कामरूप में उस समय, इन्होंने स्कॉच्ड अर्थ पॉलिसी को फॉलो किया। स्कॉच्ड अर्थ का मतलब होता है कि आप अपने दुश्मन की सेना को अपने देश में आने दो, लेकिन उनके लिए खाना पानी कुछ भी नसीब ना हो, खेत जला दो, कुओं में जहर डाल दो, नदियों के अंदर जहर डाल दिया जाए या लाशें डाल दी जाएँ जिससे कि पानी पीने लायक ना रहे, इस तरह की टैक्टिक्स होती हैं, इन्हें स्कॉच्ड अर्थ कहते हैं। तो इस स्कॉच्ड अर्थ टैक्टिक के कारण बख्तियार खिलजी की पूरी आर्मी बुरी तरह से खत्म होती है, क्योंकि ये भूखे थे, इनके पास कुछ खाने को नहीं था, पीने को पानी नहीं था, और चुन चुनकर जंगलों में इन पर हमला होता है। बख्तियार खिलजी बड़ी मुश्किल से अपनी खुद की जान बचाकर ब्रह्मपुत्र वैली से भागकर वापस बंगाल की तरफ आता है, और इसको खुद को तीर वगैरह लगे थे, बीमार था। तो जब ये बीमार था तभी उसके अपने ही एक आदमी ने, अपने ही एक ऑफिसर ने बख्तियार खिलजी को मार दिया। He himself wanted to become, this person wanted to become the king, तो बख्तियार खिलजी को मार देते हैं। लेकिन बख्तियार खिलजी के जो कुछ खास लोग हैं वो इसके बच्चे को, इसी के परिवार के एक सदस्य को आगे राजा घोषित कर देते हैं, और यहाँ खिलजी डायनेस्टी शुरू हो जाती है, which was again short lived, क्योंकि अल्टीमेटली जो ये दिल्ली के शासक हैं ये इस खिलजी डायनेस्टी को समाप्त कर देंगे। ये पूरा घटनाक्रम जब चल रहा था उस समय muhammad ghori कहाँ पर था? Muhammad Ghori was in Afghanistan. तो ये अपने भैया के साथ मिलकर ख्वाराजिम एम्पायर पर फिर से हमला करने की कोशिश करते हैं, फिर से हार जाते हैं, और इतनी बुरी तरह से हारते हैं कि अब ये सोच लेते हैं कि आज के बाद कभी इस तरफ नहीं जाएंगे, आगे बढ़ना है तो भारत में ही बढ़ते हैं। और वो चिट्ठियाँ आई चुकी थी कि बख्तियार खिलजी बंगाल तक पहुंच गया है, तो चलो यहीं से रूल कर लेंगे। तो ऐसे में ये इंडिया पर अपनी एनर्जी फिर से फोकस करते हैं, और ट्वेल्व हंड्रेड सिक्स में muhammad ghori फाइनली इंडिया आता है आखिरी बार। muhammad ghori को भारत आना पड़ा एक और कारण से, पंजाब में खोखार्स ने विद्रोह कर दिया था। अब आप जानते ही हैं कि पंजाब जो है वो अफगानिस्तान और भारत के दूसरे हिस्सों को कनेक्ट कर रहा है, और इस बीच वाले हिस्से पर इनका कंट्रोल चला गया, क्योंकि यहाँ पर रहने वाले जो खोखार्स हैं, ये एक ट्राइब है, तो इन खोखार्स ने बगावत कर दी थी अगेंस्ट the Ghurid rule और लाहौर को गजनी से कट ऑफ कर दिया था। इन्होंने लाहौर वाले एरिया पर अपना कंट्रोल स्थापित कर दिया। तो muhammad ghori खुद आर्मी लेकर फिर से अफगानिस्तान से आता है। It was his final campaign in India. तो ये खोखार विद्रोह को तो समाप्त कर देते हैं और खोखार्स को बहुत बुरी तरह से मैसेकर किया गया है यहाँ पर। लेकिन इसी कैंपेन के दौरान muhammad ghori की किसी एक दूसरे व्यक्ति ने हत्या कर दी। जिस व्यक्ति ने हत्या करी वो कहता था कि muhammad ghori सच्चा मुसलमान नहीं है। तो हुआ ये था कि बहुत सारे लोग जो यहाँ पर, याद करो, मोहम्मद बिन कासिम के समय से रह रहे थे, तो वो अरब्स के वंशज थे। वो मानते थे अपने आप को सच्चा मुस्लिम और ये कहते थे कि जो तुर्क्स हैं ये सच्चे मुसलमान नहीं है, जो तुर्क्स हैं ये केवल पॉलिटिकल रीज़न या फाइनेंशियल रीजंस के कारण मुस्लिम धर्म में आए हैं, इस्लाम धर्म में आए हैं, तो इसीलिए तुर्क्स को अभी भी पूरी तरह से ये अरब्स एक्सेप्ट नहीं करते थे। तो इसी प्रकार की सोच वाले एक व्यक्ति ने muhammad ghori की यहाँ पर हत्या कर दी। He was assassinated by a local Muslim in Punjab. इसके बाद घुरीद शासन तो हो गया खत्म। जो घुरीद ब्रदर्स थे उनमें से जो भाई था वो उसकी डायनेस्टी आगे पूरी खत्म हो जाती है। लेकिन ये जो आर्मी जनरल्स थे भारत में, स्पेशली कुतुबुद्दीन ऐबक, ये अपना शासन यहाँ पूरा एस्टैब्लिश कर लेते हैं और कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली से रूल करना स्टार्ट करके बारह सौ छह में अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर देते हैं। तो इसी के बाद शुरुआत होती है दिल्ली सल्तनत पीरियड की, and these are all the Sultanate dynasties जिनको हम आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। तीन सौ बीस साल का सल्तनत काल का ये पीरियड है। Slave dynasty, Khilji dynasty, Tughlaq, Sayyid, Lodi, ये पांच डायनेस्टीज़ हैं जिनके बारे में हम डिटेल्स में पढ़ेंगे अगले लेक्चर्स में। लेक्चर समाप्त करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट करता हूँ कि PathFinder चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे वीडियोस आज भी आधे लोग बिना सब्सक्राइब किए देखते हैं, ये डेटा हमें यूट्यूब बता देता है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe to the channel. P D F आप इस टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर पाएंगे। आई ए एस की तैयारी करनी है तो Unacademy आपके लिए बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ लेकर आया है ऐप पर। You get a lot of feedback, आपकी तैयारी के बारे में हम बहुत कुछ आपको बताते हैं, एम सी क्यूज़ वगैरह सॉल्व करवाते हैं। तो आप इस सब्सक्रिप्शन को अवेल करेंगे तो बहुत फ़ायदे मिलेंगे आपको। नए बैचेस हर हफ्ते बनते हैं, इन बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक Unacademy का ऑफलाइन स्टोर चालू हो रहा है दिल्ली में, तो आप इस स्टोर में आइए और एक्सपीरियंस कीजिए कि ऑनलाइन क्लासेस या Unacademy का जो कोर्स है वो कैसा होता है। तो आपको हो सकता है कि कुछ झिझक हो कि मैं Unacademy के इकोसिस्टम में जाऊँ तो कैसा होगा। आप एक्सपीरियंस करो, आओ दिल्ली में स्टोर में और एक्सपीरियंस करके आपको पता चल जाएगा। कोई भी डाउट है कोर्स से रिलेटेड इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। तो इन्हें यह मत पूछना कि अलाउद्दीन खिलजी कौन था या स्लेव जनरल्स कौन थे, इस तरह के आंसर आपको इस नंबर पर नहीं मिलने वाले हैं। लेकिन हाँ, सब्सक्रिप्शन बेस्ट आपके लिए कौन सा कोर्स रहेगा, कौन सा कोड लगाना है, कहाँ डिस्काउंट मिल जाएगा, बेहतर से बेहतर डिस्काउंट कैसे मिलेगा, ये सब कुछ आपको इस फ़ोन नंबर पर जानकारी मिल जाएगी। Zero percent E M I पर सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। सत्ताईस मार्च को सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप आ रही है जिसमें देश का सबसे बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट हो रहा है। इसमें एनरोल करो, लिंक नीचे कमेंट में मिलेगा। और अभी एनरोल करोगे तो अमेजॉन के वाउचर्स जीत सकते हो। डेली एक लकी ड्रॉ होता है, इसमें आप बहुत सारे वाउचर्स जीत सकते हैं। Thank you very much, have a great day.